नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में कुछ एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हां दोस्तों, आज का हमारा ये एपिसोड Elaichi Ke Fayde से रिलेटेड है। इलायची हर भारतीय के घर में पाई जाती है। यह माउथ फ्रेशनर एवं मसाला होता है जो कई तरह के व्यंजन में डाला जाता है। इलायची का स्वाद अलग तरह का होता है, इससे ये सभी को भाता है। इसके बहुत से स्वास्थ्यवर्धक फायदे भी हैं जिसके बारे में हम आज चर्चा करेंगे। इलायची दो तरह की होती है, बड़ी इलायची, छोटी इलायची। बड़ी इलायची सबसे पहले इसके बारे में जानते हैं। इसे माउथ फ्रेशनर के रूप में इस्तेमाल नहीं करते हैं, यह खाने में मसाले के रूप में उपयोग होती है। यह एक तरह का बड़ा मसाला है जो गर्म मसाला में अहम भूमिका निभाता है। छोटी इलायची के बारे में अब जानते हैं। यह माउथ फ्रेशनर है जिसे खाने के बाद सभी लेते हैं। इसे मीठा में उपयोग करते हैं क्योंकि ये अलग तरह का स्वाद देती है एवं इसकी सुगंध सबको आकर्षित करती है। अब आइए हम जानते हैं कि इलायची में कौन-कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं। Iron, vitamin C, niacin, riboflavin, potassium, magnesium, calcium, ये सारे गुण पाए जाते हैं। भोजन में स्वाद के साथ-साथ सुगंध देता है, पाचन सही करता है, ये मुंह की दुर्गंध को भगाता है, एनीमिया को दूर करता है। आइए तो हम अब स्टार्ट करते हैं Elaichi Ke Fayde से रिलेटेड जानकारियों को। पाचन तंत्र को सबसे पहले तो यह मजबूत करता है। हर भारतीय खाने के बाद अपने मेहमानों को सौंफ, इलायची देते हैं। आपको पता है ऐसा क्यों? क्योंकि इलायची में नेचुरल तत्व होते हैं जो खाने को पचाने में मदद करते हैं। इससे गले एवं पेट में होने वाली जलन भी कम होती है, साथ ही पेट के अंदर की सूजन कम करती है। इलायची से गैस, एसिडिटी, खराब पेट की शिकायत दूर हो जाती है। छोटा टुकड़ा अदरक, दो से तीन लौंग, तीन से चार इलायची, एक चम्मच धना, इन सबको पीसकर चूर्ण बना लें। इसे रोज खाने के बाद एक चम्मच पानी के साथ खाएं। पाचन से जुड़ी सारी परेशानी दूर हो जाएगी आपकी। इसके बाद आते हैं दूसरे फायदे पर इलायची के। सर्दी खराश को दूर करती है ये। जी हाँ, सर्दी की वजह से कई बार गले में बहुत दर्द होता है और अजीब सी खराश होती है। इसे ठीक करने का सबसे आसान तरीका है इलायची। सुबह खाली पेट एवं रात को सोने से पहले एक से दो इलायची चबाएं, फिर गुनगुना पानी पी लें। गले को कुछ ही समय में आराम मिलेगा। इलायची गर्म करती है, जिसके सेवन से शरीर में गर्माहट बढ़ती है एवं सर्दी खांसी से आराम मिलता है। कफ की भी परेशानी दूर होती है।
तीसरा, हिचकी बंद कर देती है ये। जी हाँ, इंसान को कभी भी अचानक हिचकी आने लगती है। इसकी कोई दवाई तो नहीं है, ना ही कोई दवा बाजार में आती है। कुछ नेचुरल तरीके से बंद किया जा सकता है। कई बार ये बहुत देर तक लगातार आती है, जिससे परेशानी महसूस होने लगती है। इसे बंद करने के लिए बस आपको एक इलायची मुंह में दबानी है, इसे चबाते रहिए, कुछ देर में हिचकी खुद ब खुद गायब हो जाएगी। इसके बाद चौथा फायदा है इसका, ब्लड प्रेशर को ये कंट्रोल करती है। इलायची में ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने की भी क्षमता होती है। इसमें पोटेशियम एवं फाइबर होता है जो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। ब्लड प्रेशर के मरीजों को खाने के बाद इलायची का सेवन ज़रूर करना चाहिए। विषैले पदार्थों को ये शरीर से बाहर निकालता है, ये इसका पांचवा फायदा है। शरीर के अंदरूनी सफाई उतनी ही ज़रूरी है जितनी कि बाहरी। हम बाहरी सफाई का तो पूरा ध्यान रखते हैं, लेकिन शरीर के अंदर की सफाई कभी भी नहीं करते या फिर उसके बारे में सोचते हैं। कुछ भी अटर सटर खाते रहते हैं, टैंकर की तरह सब भरते जाते हैं शरीर के अंदर। आपको अंदरूनी सफाई का आसान तरीका बताता हूं मैं। आपको रोज बस एक इलायची खानी है, इससे किडनी से सारे विषैले तत्व तो बाहर निकल जाएंगे खुद ब खुद। अब आइए हम छठे फायदे को जानते हैं। ये दिमाग को मजबूत करता है। जी हाँ, दिमाग मजबूत करने, आंखों की रोशनी बढ़ाने एवं याददाश्त को बढ़ाने में इलायची बहुत ही मददगार है। इलायची के दानों को दो से तीन बादाम एवं दो से तीन पिस्ते के साथ दो तीन चम्मच दूध डालकर पीस लीजिए। इसके बाद एक गिलास दूध में इसे मिलाकर आधा होने तक गाढ़ा कीजिए। फिर इसमें मिश्री मिलाइए और खाइए। ये बच्चों के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है, दिमाग को मजबूत करता है, यानी कि उनकी पढ़ने की, याद करने की क्षमता भी बढ़ती है। सातवां, उल्टी को ये बंद कर देता है। जी हाँ, जी में चलाना, उल्टी जैसा लगना, मुंह का स्वाद खराब होना, ऐसा कुछ भी होने पर इलायची चबाएं, थोड़ी ही देर में अच्छा लगने लगेगा आपको। इसके अलावा आठवां नंबर है कि मुंह के संक्रमण को ये दूर कर देता है। जी हाँ, मुंह की दुर्गंध, किसी तरह का संक्रमण, अल्सर, इन सब से इलायची बचाता है आपको। सांसों में होने वाली बदबू से बचने के लिए रोज आपको इलायची का सेवन करना चाहिए। नौवां नंबर है दिल की रक्षा करता है ये। जी हाँ, इलायची में मौजूद खनिज तत्व दिल की रक्षा करने में सहायक होते हैं। इलायची खाने से पल्स रेट सही रहता है एवं खून का संचालन बॉडी में सुचारू रूप से होता है। इसके अलावा नंबर टेन है तनाव मुक्त बनाता है ये आपको। अगर आपको किसी बात की चिंता है या बिना बात के आप अकेलापन महसूस कर रहे हैं, लगातार ऐसा होने से आप डिप्रेशन के शिकार हो जाते हैं। तनाव मुक्त रहने में इलायची बहुत ज़्यादा मददगार होती है। जी हाँ, इलायची चबाते इलायची चबाने या फिर इलायची वाली चाय पीने से हार्मोन तुरंत बदल जाते हैं और तनाव छूमंतर हो जाता है। लेकिन इसके साथ साथ अगर आप अत्यधिक मात्रा में सेवन करते हैं इलायची का तो ये फ़ायदे की जगह आपको लॉस भी कर सकता है दोस्तों। तो आइए जानते हैं कि अगर आप अत्यधिक मात्रा में इस्तेमाल करते हैं या फिर कुछ एक बीमारियों से ग्रसित हैं आप और उसके बाद इलायची का सेवन करते हैं तो आपको क्या क्या लॉस हो सकते हैं। इसीलिए लोग ध्यान रखें कि जो इन बीमारियों से ग्रसित हैं या फिर जो बहुत ज़्यादा मात्रा में इलायची का सेवन करते हैं वो ना करें। सबसे पहले एलर्जी। जी हाँ, लगातार इलायची खाना या ज़्यादा मात्रा में इलायची खाने से शरीर में रिएक्शन होने लगता है और फिर किसी भी तरह की एलर्जी होने लगती है, जिससे शरीर में खुजली, स्किन में रेशे, लाल धब्बे आ जाते हैं। कई लोगों को इलायची से एलर्जी का अनुमान नहीं होता है और वे इसे खा लेते हैं, जिससे उन्हें सांस में तकलीफ होने लगती है। इस एलर्जी के कुछ एक लक्षण हो सकते हैं जिससे आप उन्हें पहचान सकते हैं। सीने एवं गले में खिंचाव और दर्द होने लगेगा, सांस लेने में परेशानी होने लगेगी, आपका जी मिचलाने लगेगा, तो इलायची का सेवन बंद कर दीजिए कुछ एक दिनों के लिए। इसके बाद अगर आप पथरी से ग्रसित हैं, जी हाँ, कई बार इलायची पथरी का कारण बन जाती है। एक शोध के अनुसार पता चला है कि हमारा शरीर इलायची को पूरी तरह से पचा नहीं पाता है, फिर अत्यधिक मात्रा में इसे लेने से ये धीरे-धीरे इकट्ठे होते जाते हैं और गाल ब्लैडर स्टोन का कारण बन जाते हैं। पथरी के रोगी को इलायची से परहेज करना चाहिए, ये ध्यान रखें। इसके अलावा ये रिएक्शन भी कर सकता है। अगर आप किसी तरह की दवाइयाँ ले रहे हैं तो कई बार इलायची इनके साथ रिएक्शन करके दूसरी परेशानी उत्पन्न कर देती है, या कई बार आपको दवाइयों का असर बंद हो जाएगा। अगर आप कोई दवाई लेते हैं तो इलायची खाने की आदत आपको छोड़ देनी चाहिए। जब आप स्वस्थ और सही हों तभी इलायची का इस्तेमाल करें। इलायची के नुकसान के बारे में आप जानकर घबराइए नहीं, क्योंकि इसके बहुत कम चांस होते हैं। फिर भी प्रिकॉशंस के लिए हमने पहले ही बता दिया कि आप अत्यधिक मात्रा में इसका सेवन ना करें। बस इसकी आदत न बनाएं, एक सीमित मात्रा में ग्रहण करें। आपको Elaichi Ke Fayde एवं नुकसान कैसे लगे, ये एपिसोड हमारा कैसे लगा ज़रूर बताइए। और इसके साथ साथ अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें, ताकि आपके अपने करीबियों को, आपके अपने जानने वालों को लाइफ स्टाइल से जुड़ी हुई, यानी कि उनको स्वस्थ रहने की चीज़ें पता हो जाएं। क्या होता है, कई बार हमारे पास इतना वक्त नहीं होता है कि हम बहुत सारी चीज़ें पढ़ पाएँ। खाना हम खाते हैं, खाना भी है हमें, लेकिन बॉडी में किस चीज़ की कितनी मात्रा होनी चाहिए, कब हमें खाना है कब नहीं खाना है, हमें अगर पता होगा तो हम बहुत सारी बीमारियों से वैसे ही बच सकते हैं। तो इसीलिए हमारा ये प्रयास रहता है कि जितनी भी खाने की चीज़ें हैं हमारी औषधि के रूप में उपयोग की जा सकती हैं, तो इनसे रिलेटेड हम आपको जानकारियाँ देते रहें, जिसके बदौलत आप अपने आप को स्वस्थ रख सकें। और किसी भी बीमारी से अगर आप पीड़ित हैं तो उस बीमारी में किस चीज़ का सेवन करना है, किस चीज़ का नहीं करना है, इससे रिलेटेड जानकारी आप प्राप्त कर सकें। तो दोस्तों, ऐसी ही अगली कड़ी में हम सभी जुड़ेंगे आप सभी के साथ एक और नई औषधि लेकर के या फिर एक और नई जानकारी लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।